PG welcome, see you in PG point. तो जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि जो परीक्षा आपकी 24/8/2023 को हुई थी उसका आज आपका रिजल्ट आ चुका है, ठीक है। अच्छा जी, चेक कैसे करेंगे मैम? देखो, चेक करने का तरीका ये है कि आपको यहाँ पर एक सर्च का ऑप्शन दिखेगा। जैसे ही आप सर्च वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो जैसे मान लीजिए कि आपने अपना रोल नंबर एंटर किया, जैसे मैं एक रोल नंबर एंटर कर देती हूँ 772974, आपका जो नंबर है आप एंटर करिए, फिर सर्च पे क्लिक कर दीजिएगा तो देखिए, ये देखिए, मतलब ये बच्चा सेलेक्ट हो गया है। So congratulations for all those students who are selected in this examination, ठीक है। अब जो सेलेक्ट नहीं हुए उनके लिए भी बातचीत करेंगे ज़रा। ये देखिए हाईलाइटेड रोल नंबर हो जाएगा। तो इसी तरीके से ये पूरी लिस्ट जो है वो गिवन है और इस पूरी लिस्ट को हम आपके समक्ष प्रेषित कर रहे होंगे आ, अपने टेलीग्राम चैनल पे। जो टेलीग्राम चैनल है आप वहां से इस लिस्ट को पूरा देख सकते हैं। जितने भी बच्चे इसमें सम्मिलित हुए थे परीक्षा में वो क्या करेंगे, सर्च करके अपना रोल नंबर चेक कर लेंगे कि उनका हुआ है या नहीं। वैसे जिनकी कट ऑफ ये मान के चलिए कितनी गई है, 68 पे सिलेक्शन हो गया है। जिनका 67 था, यूआर की अगर मैं बात करूं जनरल कैंडिडेट्स की, तो उनका सिलेक्शन नहीं हुआ है, ठीक। तो कट ऑफ तो खैर हाई गई ही है, लेकिन अब हमें ना आपसे कुछ बातें शेयर करनी है, तो सुनिएगा। चक्षु पब्लिकेशन की one of the best book जो कक्षा 9, 10 और 11, 12 के लिए अवेलेबल है, एनसीईआरटी पैटर्न पर आधारित है ये आपकी नवीन पुस्तक। इसकी खास बात यह है कि इसमें आपको एक सॉल्ट पेपर मिलेगा, 2500 से ज़्यादा आपको बहुविकल्पीय प्रश्न मिलेंगे व्याख्यात्मक हल के साथ में। व्याख्यात्मक हल का आशय ये होता है कि यदि एक क्वेश्चन नंबर का आंसर ए है तो वो ए क्यों है, उसका व्याख्या दी होगी ताकि उस टॉपिक से संबंधित अन्य क्वेश्चन बनता है तो वो भी आप कर पाएँ। पेपर वन में जो आपके दो पार्ट में लैंग्वेज के क्वेश्चन होते हैं उसमें आपको Hindi भाषा, अंग्रेजी भाषा के सौ सौ क्वेश्चन जो आते हैं आपके पेपर में, उसका बढ़िया सा सिलेबस के साथ में क्वेश्चन आंसर प्रैक्टिस के लिए गिवन है। इसी तरीके से आपका पेपर टू के लिए भी गिवन है। जैसे ही आप बुक को स्क्रॉल करेंगे आपको यहाँ पर पूरा इंडेक्स दिख जाएगा। इंडेक्स में आपको सब कुछ पार्ट वाइज दिखेगा। फिर जैसे ही आप अपनी इस किताब को स्क्रॉल करेंगे आपको पूरा चैप्टर दिखेगा। चैप्टर के एंड में आपको एमसीक्यूज टाइप क्वेश्चन भी मिल दिखेंगे। यदि आप ये पुस्तक मंगाना चाहते हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है और आप मार्केट से भी मंगा सकते हैं। जैसे परीक्षा उपयोगी महत्वपूर्ण प्रश्न में आपको ये क्वेश्चन दिख रहे हैं, साथ में इनके नीचे आपको आंसर की भी गिवन है। तो अगर आपको ये किताब लेनी है तो खरीद सकते हैं आप मार्केट से भी, और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक भी प्रेजेंट है। इनकी अन्य पुस्तकें भी आती है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये Sanskrit की और ये अन्य एग्जाम्स की जो आपके बीपीएससी करवाता है। आपने देखा कि अगस्त में अभी आपका क्या हुआ, एग्जाम हुआ, ठीक है। अगस्त के बाद में सितंबर, अक्टूबर, डेढ़ महीने में इन्होंने क्या किया, रिजल्ट जारी कर दिया। जब बीएड बीटीसी सुप्रीम कोर्ट इतना विवाद होता रहा तब पर भी, ठीक। तो अब आप ये समझिए कि ये जो सत्तर हजार के जो पद आने वाले हैं टीआरई टू के, इसमें भी आपको पढ़ने का बहुत ज़्यादा समय नहीं मिल पाएगा। मैं बार बार ये बात दोहरा रही हूँ। इसमें आपके यहाँ सिक्स टू एट्थ के जो है पद होंगे, नाइन टू टेंथ के होंगे और इलेवन ट्वेल्थ के भी होंगे। सत्तर हज़ार कहे जा रहे हैं, हो सकता है कि पदों की संख्या बढ़ भी जाए, क्योंकि जो अब टी आर ई वन में बचे हुए पद होंगे ना, उनको भी इसमें ऐड कर दिया जाएगा। इससे पहले बीएड में जो बच्चे थे उनका रिजल्ट नहीं दिया इन्होंने, प्राइमरी की बात मैं करूं तो डीएलएड वालों का दिया, और इससे पहले वाली वैकेंसी में सीटेट अपीयरिंग कैंडिडेट को दिया था चांस, और जब उनका रिजल्ट आ गया सीटेट वालों का, तो जो बच्चे सफल हो गए थे सीटेट का पेपर में, उनको बोला कि आप फलाने दिन मार्कशीट अपनी अपलोड कर दीजिए। बच्चों ने सिंपली मार्कशीट अपलोड कर दी और उनका रिजल्ट आज आ भी चुका है, है ना। तो हो सकता है कि अगर आपका भी सीटेट का पेपर टू नहीं क्लियर है, जो बच्चे सिक्स टू एट में अप्लाई करना चाहते हैं, तो इस बार भी वो ये काम करें, है ना। क्या करें कि अपीयरिंग कैंडिडेट वालों को ले लें, और यदि सीटेट क्लियर हो जाता है तो बच्चों से मार्कशीट अपलोड करवा लें। ये पॉसिबिलिटीज़ हैं। लेकिन इस बार ना आपको समय बहुत कम मिलेगा, क्योंकि अब देखो प्राइमरी का, अपर प्राइमरी का, या कह सकते हैं टीजीटी पीजीटी, जितने भी पेपर इन्होंने कराए सबका रिजल्ट जारी कर दिया है, है ना। अब क्या है, अब क्या है, अब बस नई वैकेंसी का नोटिफिकेशन समझो आने ही वाला है, लास्ट अक्टूबर तक एट एनी हाउ आ जाएगा। तो आप लोग अपनी पढ़ाई को करते रहिए, जैसे ही इनका डिटेल्ड सिलेबस आएगा हम आपको वीडियो के माध्यम से पूरा बता रहे होंगे। आपको चैनल को सब्सक्राइब करके रखना है। इस बार आपको मैं बिहार से संबंधित हर एक न्यूज़ आपको वीडियो के माध्यम से समझाऊंगी, बताऊंगी, क्योंकि बीएड वालों के लिए स्पेशली ये अब एक बहुत बड़ी वैकेंसी होने वाली है। और उत्तर प्रदेश की तो बस मुंह से कुछ कहना ही नहीं है मेरे को, तो अपने आप ये मान के चलो, है ना। खैर यूपी की तो बात ही नहीं करनी है, लेकिन बिहार वालों की जो वैकेंसी आ रही है उसकी हम एक एक न्यूज़ इसलिए देंगे क्योंकि अब जो सिक्स टू ट्वेल्थ की वैकेंसी है ना, इसमें बीएड वाले बच्चे सारे ही एलिजिबल हो जाएंगे, है ना। आप लोगों का चूंकि फोर्थ सेमेस्टर भी हो गया है और आशा ही नहीं अभी तो विश्वास है कि नाइन्टी परसेंट का सीटेट क्लियर होगा, जिनका नहीं है तो दिसंबर वाला भरने के लिए तैयार बैठे रहो एकदम। तो पढ़ाई शुरू कर दो, कुल मिला के एन सी ई आर टीज़ ही पढ़ना शुरू कर दो, अपने सब्जेक्ट की कम से कम अच्छी तैयारी करो। मेरिट हाई गई है प्राइमरी में क्योंकि लोग ज़्यादा थे, अब आप सोचो बीएड में कितनी ज़्यादा हाई मेरिट होगी, स्पेशली सिक्स टू एट्थ में, क्योंकि सिक्स टू एट्थ में डीएलएड वाले बच्चे भी सफ़र करेंगे और बीएड वाले भी, तो नो डाउट कि इसमें तो बहुत तगड़ा कंपटीशन होने वाला है। तो इस वजह से आपको क्या करना है, बहुत अच्छे से अपनी पढ़ाई को जारी रखना है। जीएस तो पूछी जानी ही जानी है, जीएस भी पढ़ते रहिए आप, और एनसीईआरटी में अपने सब्जेक्ट को आप मजबूत रखिए, ठीक। तो ये थी एक छोटी सी जानकारी, मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो के माध्यम से, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा, धन्यवाद।